कहते हैं मैदान में हारा हुआ खिलाडी एक बार जीत सकता है पर मन से हारा हुआ खिलाडी कभी नहीं जीत सकता Welcome to Focus on Balogy My name is Zohar Azeem Basically, इस चैनल पे मैं Balogy Contents Related वीडियो अपलोड करती हूँ और मैंने सोचा बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ थोड़ा motivate भी करना चाहिए इसलिए मैंने आज ये वीडियो बनाई है इस वीडियो में मैं कुछ steps पताऊंगी जो आपको sequence से follow करने है और regularly follow करने है तब तक जब तक आपके boards exams नहीं हो जाते हो सकता है इन steps को follow करने के बाद आपके boards exam बहुत अच्छे हो जाए थोड़ी सी महनत के बाद आप 90% gain कर ले ठीक है तो आपको इस steps को follow करने है ठीक है तो मैं आपको step बताती हूँ So the first step and the most important steps Remove your fear Remove your fear सबसे पहले अपने मन का डर निका लिए यह जो society ने boards exam का हववा बना लिया है मतलब एक्च्छल में ऐसा कुछ भी नहीं होता हम लोग बस यह सोच सोच के depressed होता है आने वाले कल के बारे में कि हमारे result बेकार रहा तो हम क्या करेंगे यह करेंगे तो इसे सोच के depressed ना होने से बितर है कि आज हम अपनी पढ़ाई कर लें अच्छे से आप एक time table बनाईए और उसको बहुत दिल से follow करिए देखिए मैं आपको time table नहीं बता सकती तो कि हर बच्चे का पढ़ने का time अलग अलग होता है कुछ रात में बहुत अच्छे से बढ़ते हैं साथ में जब आपके पढ़ने का time है अगर आप में किसी subject को 2 गंटे दी है तो इमानदाई से आपको उन 2 गंटों में उस subject को पढ़ना है ठीक है अदरवाइस आपने सारा काम कर सकते हैं Board exam is a part of your life It is not your life ठीक है तो आपको ये काम जब आपने अपना time decide किया है तब ही आपको ये घरना है उसके अलावा आप जो करते हैं वो कर सकते हैं ठीक है तो next step क्या है हमारा Segregates your topics ठीक है Segregates Segregate the topics इसका क्या मतलब है देखे आप अपने copy पे और किसी पे भी जिसमें आपना time table लिखते हैं आप उसमें उसमें तीन column बना सकते हैं First one is easy Second one is medium Third one is difficult ठीक है देखे वेसे आप हर subject के साथ की काम कर सकते हैं पर मैं particular biology के बारे में बता रही हूँ क्योंकि मैं biology के teacher हूँ तो आप क्या करिए Suppose आपके subject में 10 chapter ठीक है तो उसमें से कुछ तो बहुत easy होता है जो आप अराम से पढ़ लेते हैं और जो आपको आते होते हैं पहले से तो आप उसको इस column में रखेगे और कुछ ऐसे chapters भी होते हैं जो थोड़े difficult होते हैं पर आपको आते भी होते हैं आपको लगता है कि मतलब आप थोड़े से महरत के बाद वह कर लेंगे और कुछ के ऐसे होते है difficult होते हैं तो आप उन chapters को अलाग अलाग parts में लिख लेजिए तो आप उन chapters को अलाग अलाग parts में लिख लेजिए सबोस जितने भी chapters मतलब 4 chapters easy में हो गया तो 5 medium में आगए 3 difficult में आगए तो इस तरीके से हर subject में कर सकते है even कोई अगर competition के त्यारी कर रहा है किसे इंटरेंस exam के त्यारी कर रहा है तो वह भी एकाम कर सकता है तो next step हमारा क्या है easy start with the easy topic देखिए मतलब mostly students क्या करते है वह सुछता है मुझे difficult topic से start करना चाहिए क्योंकि easy और यह वाले not so easy वाले medium वाले यह तो भी हो जाएंगे दो महिने के पहले भी अगर में पढ़ूँगा तब भी हो जाएंगे लेकिन आपको इसा बिल्कुल भी नहीं करना है आपको हमेरेश अपने easy topic से start करना है क्यों? क्योंकि एक बात सूचिए आपने आपके पाल एक महना गुज़र गया आपने easy वाले कर लिए medium वाले कर सकता है उसमें पर अगर आप difficult से start करेंगे तो आप यह भी पूरा नहीं कर पाएंगे उसमें तो क्या होगा आपका जो confidence है वो दम depression में बदल जाएगा लेकिन आपको अपना confidence build up करना है इसलिए क्योंकि तभी तो आप पड़ पाएंगे न अच्छा तो आप एक काम करिएगा अपने book के content में index में ही या फिर आपके copy पर chapter wise लिख सकते है उसको जब आपका जो chapter हो जाए तब आपको तो टिक करना है तिक या फिर कुछ लोग highlight से underline करते हैं इससे क्या होगा अगर आपके चार और पास 11 chapter हो गए यह सब आइडिया दे रही हूँ आपके यह और यह chapters हो गए तो आपका confidence कितना build up होगा कि नहीं मेरे इतने सारे chapters तो हो गए अगर आप यहां से start करते हैं तो क्या होगा बस आपके इतनी मुश्कल पिलहारे 3 तो होने वाले भी नहीं है अगर suppose 2 भी आपके इससे होगे तो आपके अच्छा लगेगा तो आपके पूरी वुक में सिफ 2 टिक होगा इससे बेटर है तो आपके easy से start करिए आपके इससे बेटर बोर्ट्स एक्जाम होता है वह एक average student को देखके बनाया जाते है तो यह समझ में आगया तो हमारा next step यह बी consistent आपको यह नहीं करना कि आपने एक दिन का time table बनाया मुझे चार घंटे यह पढ़ना है पाथ घंटे यह पढ़ना है यह आपके और जो भी subject आप जिस भी class में तो आपको यह नहीं करना है एक hafta ता आप अच्छे से follow के फिर आप बोर हो गया छोड़ दिया एक दिन में एक ही subject भी आप अच्छे से नहीं पढ़ पा रहा है लेकिन आपको बिल्कुल भी नहीं करना है जब तक आपके बोर्ट एक्जाम नहीं आ जाते तब तक आपको regularly अपना temptable follow करना है अपने काम के साथ इमानदार रहना है तब आप अपने काम के साथ इमानदार रहेंगे तब ही लोगों को आपके भरोजा होगा ठीक है और वैसे भी यह आपका किसी और का क्यारियर नहीं है यह आपकी फर्स्टेज है आप अगर बोर्ट एक्जाम देने जा रहे हैं तो यह आपकी फर्स्टेज है अगर यही खराब होगी तो आपसे आगे लोग क्या expect करेंगे तो आपको decide करना है कि आपका future कैसा होगा उसके बाद हमारा next step आता है NCRT कुछ बच्चे मैंने देखा है क्या करते है NCRT पे focus दाकर के reference book से बढ़ता है ठीक है पढ़ी है reference book से लेकि तब आपके NCRT पे command हो जाए मतलब NCRT छुई भी नहीं और reference book से वह topic पढ़ने लगे हम आना उसमें easy language में लिखना होता है पर कितना लिखा होता है हम तो sufficient पढ़ना है इतना ही पढ़ना है न हमको तो पहले हम इसमें से पढ़ेंगे NCRT से पढ़ेंगे अगर कोई topic हमको नहीं भी समझ में आता है उसके बावजूद भी हम पहले NCRT से करेंगे उसके बाद reference book का use करेंगे ठीक है आप उससे पढ़ सकते हैं लेकिन आपकी जब NCRT पर कमांड होगी पुरी तरीके से आपको लग रहा है कि मेर NCRT तो पढ़ लिया बस मुझे टॉप करना है तो मुझे थोड़ा extra पढ़ना है उसके लिए आप reference book का use कर सकते हैं उसके अलाबा आप क्या कर सकते हैं और अच्छा करने के लिए आपने goals को set कर सकते हैं कैसे goals को set करना है मतलब जब exam आने वाला है suppose एक मन पहले आपने goals set किये आज मुझे इतना आदा syllabus revision करना है लेकिन एक चीज़ आपको हमेशा आपने goals बहुत छोटे-छोटे set करने यह नहीं कि नहीं मुझे पूरा syllabus याज पूरा revision करना है उतना ही set करना चाहिए गोल जितना आप कर सकें अपनी efficiency अपनी capacity खुद जानते हैं हर बच्छे की capacity efficiency save नहीं होती सब की अलग अलग होती है और आपके बारे में आपसे बहुतर कोई नहीं जान सकता तो अपने according अपने goals set करिए स्टार्ट से करिए बस उसको पूरा करिए अगर आप एक goal पूरा करता है तो आपको खुशी होगी आपका confidence बढ़ेगा आपको इतना साराज पढ़ना और आपको नहीं कर पाए उससे क्या होगा आप डिप्रेस हो जाएंगे और आगे कभी continue नहीं कर पाएंगे तो इसलिए हमेशा चटा-चटा goals को अपने set करना है और हाँ अगर फिर भी आपको लगता है क्या है कि आपकी चैप्टर पर कमांड नहीं आई है तो आप previous year question लगा सकते है देखिए मैं इदर दर की books आपको suggest नहीं करूंगी क्योंकि सबसे पहले तो आपको main क्या चीज़ क्या है आपको previous year question वही तो आपको pattern बताएगा और कुछ chapter कुछ questions तो ऐसे होते है जो as it is repeat हो जाते है तोड मरोड के लेंग्डेज चेंज करते है question वही रहता है तो आप पूछेंगे कि एक दो question के लिए मैं पूरा previous year question पेपर क्यों लगाँ देखिए उससे आपको pattern बता चलेगा और इससे आपका time waste नहीं होने वाला तो आपको उससे पूरा pattern पता लगेगा एकलिस आपको यह पता लगेगा हाँ इस topic से इस तरह के question बनता है तो आपको पता नहीं होता ना किस topic से किस तरह के question बनता है इसलिए मैं आपको suggest करूंगी अगर आप question लगाना चाहते है तो आप previous year question लगाएं एकलिस 5 years के आप लगाएं बाकी अपने साथ इमांदार है क्योंकि आप अपने उपर खुद भरोसा करेंगे तब ही दुनिया वाले आपके भरोसा करेंगे बाकी अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया